इंबी चेख करना कितना नेट एंबी बचा है कितना यूज हुआ है वाई-फाई से kittе रही अफ लोह भैफ और डॉडविल करना पड़ेगा तो चलिए दोस्तो डाउबिंस नेट जम new computer को opened करते हैं और open करने के बाद दोस्तो आपको बताते हैं इसम Самि क्या क्या setting करना पड़ेगा तो चलिए सबसे पहले हम open पे click कर देते हैं सबसे पहले आपको download करना पड़ेगा आप download कर लोगे तो इस तरह का option आ जाएगा तो option आनेक बाद हम open पे click करते हैं open पे हमने click कर दिया open पे click करने बाद दोस्तो आपको उपर इसमें से कोई भी पे नहीं click करना है आपको आजाना सबसे पहला option दिया है daily data use आपको इस पर click कर देना है दोस्तो open setting मांग रहा है ठीक है हमने open setting कर दिया फिर यहाँ पर एक option मांगेगा जो आपने application डाउनलोड किया है जिसका नाम है internet speed तो चलिए यहाँ धोनना है देखिए यहाँ पर मिल गया net speed indicator यहाँ से आप permission दे दिया permission देने के बाद हम इसे back करते हैं बेक करते हैं दोस्तों चलिए यह बेक हो रहा है एक बार और बैक करतेंगे बैक हो जाने के बाद दोस्तों आप उपर देख रहे हैं यहाँ फिलाल और सो करना सुरू कर देगा कि कितना mb का data देखिए यहाँ पर 11 MB का speed दे रहा है ठेक है तो यह speed यहाँ पर सो करना सुरू हो गया uploading speed देख रहो यहाँ पर downloading speed दोनों सो करने लगा तीसरा दोस्तों ऑप्शन है डेली वाइफाई यूज यानि कि वाइफाई से आपने कितना data यूज किया इसको open करने के बाद दोस्तों आपको बताना सुरू हो जाएगा तीसरे नंबर का option आप देखी रहे हैं लिखा है download speed upload speed download और upload दोनों का यहाँ पे setting है तो दोस्तों आपको इस app को डाउनलोड करने के बाद आपको तीन setting आपको चालू कर देना है तीनों setting चालू करने के बाद दोस्तों उपर से आपको slide करना होगा उपर से आप जैसे slide करों आप देख रहे हैं फिलाल मेरा data दे रहा है 12 MB का speed दे रहा है Wi-Fi से मैंने कुछ इस्तमाल नहीं किया है तो 0000 आ रहा है और downloading speed देख रहे हैं करीबर 101 के दोस्तों आप अपने mobile में इस app को download करने के बाद उपर से एक बार slide करना होगा जो slide करते हैं और नीचे का फाइल खुलत सकते हैं और Wi-Fi का downloading का uploading का यह दोस्तों चारो सिस्टम आप वहां पर से slide करके देख सकते हैं और फिलाल उपर भी डाटा सो करता है फिलाल मेरे उपर आप देख रहे हैं कि कितना MB का speed दे रहा है तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताए वीडियो अच्छा